दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको इस तरीके से full screen logo editing करना सिखाने वाला हूं pixellab के अंदर। जो भी स्टेटस आप बनाते हैं फुल स्क्रीन वाला, उसके आगे आप इस तरह का फुल स्क्रीन लोगो लगा सकते हैं। मैं आपको दो अलग-अलग बैकग्राउंड के अंदर सेम लोगो को बनाना सिखाने वाला हूं, जो कि अभी आपने स्क्रीन के ऊपर देख लिया। आप कैसे बनाएंगे मैं आपको कंप्लीट सिखाऊंगा, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लास्ट तक देखते रहना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन में pixellab एप्लीकेशन को डाउनलोड करके ओपन कर लेना है, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जितने भी फॉन्ट मैं यूज करने वाला हूं प्रैक्टिकल, वो सारे फॉन्ट मैं आपको दे दूंगा, तो आप उनको डाउनलोड कर लेना। pixellab एप्लीकेशन को ओपन करते हैं, आपके सामने इस तरीके से पेज आएगा। आपको यहाँ पर फ़ोन नंबर पर क्लिक करना है, साइड में स्लाइड करेंगे फ्रॉम गैलरी पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर मैं आपको फुल स्क्रीन का जो बैकग्राउंड देने वाला हूँ, आप उसको सिलेक्ट करके यहाँ पर सबसे पहले ऐड करेंगे। जो फॉर, जो बैकग्राउंड है उसको मैंने फुल स्क्रीन के अंदर ऑलरेडी बना रखा है, तो मैं आपको दो से तीन तरीके से जो बैकग्राउंड है फुल स्क्रीन वाले वो आपको दे दूंगा। जो भी आपको पसंद है आप उसको क्लिक करके यहाँ पर उसे ऐड करेंगे। तो मैंने इस वाले बैकग्राउंड का यूज किया, आप इसको सिलेक्ट करके राइट पर क्लिक करेंगे, बैकग्राउंड आपका यहाँ पर ऐड हो जाएगा। यहाँ पर आपको अपना नाम लिखना होगा, इसके लिए आप ए पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर प्लस पर आपको क्लिक करना है, तो न्यू टेक्स्ट आ जाएगा। न्यू टेक्स्ट को आप इस तरीके से यहाँ पर रोटेट करेंगे 90 डिग्री, उसके बाद लंबाई को बढ़ा लेंगे और यहाँ पर डबल टैप करके यहाँ पर जो भी आप अपना नाम लिखना चाहते हैं वो नाम आप यहाँ पर टाइप करेंगे। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ ABHAY-SINGH RATHORE-BANNA। आप अपने एग्जाम्पल नाम, जो भी आपका नाम है उस तरीके से आप अपना नाम लिख सकते हैं। नाम लिखने के बाद ओके पर आप क्लिक करेंगे, आपका नाम आ जाएगा। लंबाई में खींच लेंगे अपने नाम को। उसके बाद आपको करना क्या है, देखिए आपको देखिए जो नाम मैंने लिखा है, बाकी जो शब्द है मेरे वो यहाँ पर छोटे हैं, लेकिन नाम के जो आगे वाला बस जो शब्द है, वर्ड है, वो मैंने बड़ा लिखा, यानी कि मैंने अभय लिखा तो अभय का ए बड़ा है, और एडिट लिखा तो एडिट का जो ई है वो बड़ा है। तो आपको भी इस तरीके से लिखना है। उसके बाद आपको यहाँ पर ओके पर क्लिक करना है, साइड में स्लाइड करेंगे आप। यहाँ पर मैं आपको टोटल कितने फॉन्ट देने वाला हूँ ये तो मैं भी अभी आपको बता दूंगा वीडियो के अंदर, तो आप वीडियो को लास्ट तक देखते रहना। तो आपको क्या करना है, फॉन्ट पर क्लिक करना है, माई फॉन्ट पे आपको क्लिक करना है। तो मैं चार, चार से पाँच फॉन्ट देने वाला हूँ। तो आप क्या करेंगे, माई फॉन्ट पर क्लिक करके आपको फाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, डाउनलोड वाले फोल्डर पर क्लिक करेंगे, क्योंकि जो फॉन्ट मैं आपको देने वाला हूं आप उनको जैसे ही डाउनलोड करेंगे तो वो सारे फॉन्ट आपके डाउनलोड वाले फोल्डर में आ जाएंगे। आपके जहां पर भी फॉन्ट आप जाएंगे और सिंपल से आप ऐड पर नीचे क्लिक करेंगे तो आपके फॉन्ट आपके अलाइट मोशन में ऐड हो जाएंगे। तो यहाँ पर जो फॉन्ट आपको सबसे पहले लेना है वो कौन सा मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर काफ़ी सारे फॉन्ट मैंने ऑलरेडी ले रखे हैं। गाइस आपको कुछ इस तरीके से फॉन्ट मिल जाएगा, आप इसको सिलेक्ट करेंगे, ये वाला फॉन्ट आप देख सकते हैं। उसके बाद आपको ओके पर क्लिक करना है ना, आपका नाम कुछ इस तरीके से आएगा, आ जाएगा। नाम पर आप डबल टैप करेंगे, उसके बाद आपको नाम के आगे यहाँ पर क्लिक करना है और इसको यहाँ से थोड़ा सा स्पेस दे देना है ताकि जो नाम का आगे वाला वर्ड है वो यहाँ पर कटेगा नहीं।
उसके बाद ओके पर क्लिक करेंगे, नाम सही तरीके से आ जाएगा। साइड में स्लाइड करके आपको कलर पे क्लिक करना है और यहाँ पर नीचे स्लाइड करेंगे तो यहाँ पर नीचे नाम है, तो आपको यहाँ पर सिर्फ ए जो नाम आपका है, यहाँ पर जो आपका नाम का फर्स्ट वर्ड है इसको आप सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद रेड कलर को सिलेक्ट करेंगे। अभी ये जो रेड कलर है ये नॉर्मल नॉर्मल नहीं है, फुल रेड है। ये वाला कलर आपको मिलेगा। आपको प्लस पे क्लिक करके इन सभी को इस तरीके से फुल कर देना है। उसके बाद आपको ओके पर क्लिक कर देना है और उसके बाद आपको एडिट का जो ई है इसको आप सिलेक्ट करेंगे, बाकी नाम को छोड़ देंगे इस तरीके से। उसके बाद वही वापस रेड कलर सिलेक्ट कर लेंगे। अब देखिए अगर आप चाहते हैं तो यहाँ पर वाइट कलर को रख सकते हैं, लेकिन जो बाकी जो वर्ड नाम बच गया है हम उसके अंदर ब्लैक कलर यूज करेंगे। तो हम एडिट के बाद जो ई को छोड़ने के बाद जितने भी वर्ड है उनको सिलेक्ट करके ब्लैक कलर ले लेते हैं और इधर अभय के जो ए है इसको छोड़कर बाकी सभी वर्ड में ब्लैक कलर लेने के बाद आपको राइट पर क्लिक कर देना है। साइड में स्लाइड करना है, यहाँ पर साइडों पर क्लिक करके इसको इनेबल करेंगे। यहाँ पर जो सेकंड लाइन है इसको आप ले लेंगे यहाँ पर टू तक। उसके बाद आपको लास्ट में जाना है, यहाँ से स्लाइड करके आपको ये वाला साइडो कलर जो है यहाँ पर ले लेना है। उसके बाद यहाँ से आप जूम करके अपने नाम को क्लियर तरीके से देख सकते हैं। तो यहाँ पर नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, इस वाली लाइन को थोड़ा सा हल्का सा इस तरफ इंक्रीज करेंगे और इस वाली लाइन को थोड़ा सा आगे बढ़ा लेंगे। यहाँ पर आप देखते हैं इसको थ्री और इसको फोर, उसके बाद राइट पर क्लिक करके आगे आ जाएंगे तो आपके नाम के अंदर काफ़ी अच्छा साइडो ऐड हो जाएगा। अपने नाम की लंबाई को आप खींच लेंगे कुछ इस तरीके से, तो इतना काफ़ी है। जस्ट आप क्या करेंगे, यहाँ पर कॉपी का ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो सेम नाम नीचे आएगा। इस पर आप यहाँ पर लेकर आएंगे, डबल टैप करेंगे, इसको डिलीट करेंगे और यहाँ पर जो भी अपना इंट्रोडक्शन आप लिखना चाहते हैं नीचे, जैसे मैंने लिखा था स्टेटस एंड लोगो एडिटर, तो जो भी आप अपने बारे में अपने जो भी अपना लिखना चाहते हैं वो आप यहाँ पर टाइप करेंगे। नाम आपको इसी तरीके से लिखना है जिस तरीके से मैंने लिख रखा है। उसके बाद आपको ओके पर क्लिक करना है, नाम आ जाएगा। नाम को आप लंबाई में खींच लेंगे और, और लंबाई में खींच लेंगे। उसके बाद इसकी साइज को कम कर लेंगे। आपको इसके अंदर अलग सा फ़ॉन्ट लेना है। ये फ़ॉन्ट मुझे काफ़ी यूनिक लग रहा है जो कि अभी हमने यूज किया, लेकिन हम इसमें अलग फ़ॉन्ट यूज करेंगे। नाम पर क्लिक करके आपको साइड में स्लाइड करना है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है फ़ॉन्ट पर। उसके बाद आपको माई फ़ॉन्ट पर क्लिक करना है। यहाँ पर मैं आपको दो, दो नंबर का फ़ॉन्ट देने वाला हूँ, उसको आप सिलेक्ट करके यहाँ पर ऐड करेंगे तो आपको ये वाला फ़ॉन्ट मिलेगा। इसको सिलेक्ट करके आप ओके पर क्लिक करेंगे तो आपका नाम यहाँ पर आ जाएगा। आपको अपने नाम पर डबल टैप करना है और यहाँ पर जो स्टेटस के स्टेटस और एंड लिखा है तो यहाँ पर स्पेस है, तो यहाँ पर एक स्पेस और दे देंगे और यहाँ पर भी और स्पेस दे देंगे और यहाँ पर भी क्लिक करके और स्पेस दे देंगे। उसके बाद आपको ओके पर क्लिक कर देना है। अब आपको साइड में स्लाइड करके यहाँ पर एक ऑप्शन है स्पेसिंग, इस पर आप क्लिक करके इसको इंक्रीज करेंगे। इस तरीके से लाइन की साइज को बढ़ा लेंगे तो यहाँ पर आपके नाम के अंदर काफ़ी अच्छा स्पेस हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर राइट पर क्लिक कर देना है। इसकी साइज को यहाँ पर ट्वेंटी थ्री रख लेंगे। उसके बाद इसको आएंगे और नाम को छोटा करके जस्ट जो नाम अभी आपने लिखा है उसके नीचे सेट करेंगे। अब आपको साइड में स्लाइड करके आपको कलर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, नीचे स्लाइड करेंगे तो यहाँ पर आपको करना क्या है, बाकी अपने नाम को छोड़ देना है।
और यहाँ पर स्टेटस है तो स्टेटस का जो एस है इसको आप सिलेक्ट करेंगे, साइड लास्ट में जाएंगे, यहाँ पर जो पीला कलर है इसको आप सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर एंड है तो एंड का जो ई, सॉरी ए है इसको आप सिलेक्ट करके इसमें पीला कलर ले लेंगे। और उसके बाद लोगो का जो एल है इसको सिलेक्ट करेंगे और इसके अंदर भी आप पीला कलर ले लेंगे इस तरीके से यहाँ पर, ओके। उसके बाद एडिटर का जो ई है इसमें भी आप पीला कलर ले लेंगे। और यहाँ पर स्टेटस के पास में जो टी है इसमें रेड कलर है तो इसमें आपको ब्लैक कलर ले लेना है। उसके बाद आपको राइट पर क्लिक कर देना है तो इस तरीके से आपका नाम आ जाएगा। आपको देखिए कुछ भी चेंजेस करने की इसमें ज़रूरत नहीं है, आपका नाम बिल्कुल परफेक्ट तरीके से सेट हो जाएगा। यहाँ पर मेहनत हमें सिर्फ यही करनी पड़ती है अपने नाम को अच्छे से डिजाइंस में करने की, ताकि हमारा नाम देखने में अच्छा लगे। दोस्तों उसके बाद आपको बीच में क्लिक करना है इस वाले ऑप्शन पर, उसके बाद आपको इंपोर्ट पर क्लिक करना है। यहाँ पर मैं आपको कुछ ग्राफिक्स पीएनजी इमेज यूज करने वाला हूँ तो वो मैं आपको दे दूंगा, आप उनको डाउनलोड कर लीजिएगा। तो आपको दो तीन स्टाइल में मिल जाएगी, तो आप जैसे चाहते हैं उनको डाउनलोड कर सकते हैं। तो आपको एक इस तरीके से मिलेगी और एक अलग डिजाइन में आपको मिल जाएगी। तो आपको जैसे जैसे पसंद है, जैसे आप इस वाली जो इफेक्ट है उसको सिलेक्ट करके आप इसको रोटेट करेंगे। उसके बाद आपको राइट पर क्लिक कर देना है और इसकी साइज को आप अपने अकॉर्डिंग कम कर लेंगे। तो यहाँ पर जैसे भी आप अपने अकॉर्डिंग इसको सेट करना चाहते हैं उसके हिसाब से आप इसको सेट कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं तो जो नाम आपने लिखा है जस्ट आप इसके ऊपर भी आप इस तरीके से इसको सेट कर सकते हैं, जो कि देखने में काफ़ी प्रोफेशनल लगेगा। तो आपको जैसे पसंद है, आपने देखा होगा मैंने इसको बिल्कुल साइड में यूज किया था, यहाँ पर मैंने ऐड करके इसका यूज किया था। तो जैसे भी आप इसको ऐड करना चाहते हैं अपने अकॉर्डिंग वैसे आप ऐड कर सकते हैं। अगर आप इसको यहाँ पर ऐड करना चाहते हैं इस जगह पर, तो आप अपने नाम को इधर खींच के इसकी साइज को छोटा कर लेंगे। तो अपने अकॉर्डिंग आप कहीं पर भी इसको सेट कर सकते हैं। बाकी इसमें एक लोगो ग्राफिक्स का और यूज किया था, तो आप इंपोर्ट पर क्लिक करेंगे, उसको भी यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ कि कैसे उसको यहाँ पर ऐड करना है। ऐसे आपको एक इस तरह का भी आपको एक ब्रांड दे दूंगा मैं आपको, उसको सिलेक्ट करेंगे आप, यहाँ से मैं इसको क्रॉप कर लेता हूँ, मैं आपको बिल्कुल सही से इसको सेट करके दे दूंगा। इस तरह इस तरह का आपको मिलेगा ये ग्राफिक्स। उसके बाद आपको राइट पर क्लिक कर देना है, साइड में स्लाइड करके आपको इरेज कलर इस पर आपको क्लिक करके इसको इनेबल कर देना है। फर्स्ट लाइन को इंक्रीज करके राइट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो ये आएगा इसको आप क्या करेंगे, यहाँ पर छोटा करेंगे और जो नाम आपने लिखा है जस्ट आप इस नाम के ऊपर इसको सेट करेंगे। उसके बाद साइड में स्लाइड करके साइडों को इनेबल कर देंगे इस तरीके से और फर्स्ट लाइन को कम कर लेंगे और उसके बाद राइट पर क्लिक कर देंगे। तो इस तरीके से ये सेट हो जाएगा। अपने अकॉर्डिंग जो भी ग्राफिक्स आप ऐड करना चाहते हैं कर सकते हैं। तो अब आपको करना क्या है, इस लोगो को गैलरी में सेव कर लेना है। तो शेयर पर क्लिक करना है और डिफॉल्ट पर क्लिक करना है और अल्ट्रा पर क्लिक करके सेव टू गैलरी पर आपको क्लिक कर देना है। अब आपको करना क्या है, सबसे आगे जो ऑप्शन है जस्ट आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको डिफॉल्ट पर क्लिक करके ओके पर क्लिक कर देना है। थ्री लाइन पर क्लिक करके यहाँ पर आपको इमेज साइज पर क्लिक करना है, कस्टम पर क्लिक करके आपको यूट्यूब थंबनेल को सिलेक्ट करके ओके पर क्लिक कर देना है। न्यू टेक्स्ट को आप हटा देंगे और बीच में क्लिक करेंगे इस वाले ऑप्शन पर और इंपोर्ट पर क्लिक करना है। यहाँ पर मैं आपको एक लाइन पीएनजी देने वाला हूँ कुछ इस तरीके से, उसको सिलेक्ट करके राइट पर क्लिक करेंगे तो ये यहाँ पर आ जाएगी। आप इसको अपने हिसाब से सही तरीके से यहाँ पर बिल्कुल सेट करेंगे। ओके, सही। उसके बाद साइड पर टैप करना है और यहाँ पर आपको ए पर क्लिक करना है, प्लस पर क्लिक करना है, न्यू टेक्स्ट आ जाएगा। न्यू टेक्स्ट को आप यहाँ पर लाएंगे और डबल टैप करेंगे। यहाँ पर हम डालना चाहते हैं इंस्टाग्राम का लोगो, तो यहाँ पर सबसे पहले जो आपका इंस्टाग्राम का यूज़र नाम है वो टाइप करेंगे। उसके बाद आप ओके पर क्लिक करेंगे, साइड में स्लाइड करेंगे और यहाँ पर आपको फ़ॉन्ट पर क्लिक करके माई फ़ॉन्ट पर क्लिक करना है। मैं आपको दूसरा जो फ़ॉन्ट देने वाला हूँ उसको आप सिलेक्ट करके यहाँ पर ऐड करेंगे। आपको कुछ इस तरीके से फ़ॉन्ट देने वाला हूँ, उसको सिलेक्ट करके आप ओके पर क्लिक करेंगे। साइड में स्लाइड करके आपको स्पेसिंग पर क्लिक करके इसको इंक्रीज करना है। उसके बाद आपको राइट पर क्लिक करना है। अपने नाम को, सॉरी, इसको आप क्या करेंगे, यहाँ पर क्लिक करके इसको लॉक लगा देंगे। उसके बाद अपने नाम को यहाँ पर परफेक्ट सेट कर लेंगे कुछ इस तरीके से। उसके बाद नाम पर क्लिक करना है, इसको कॉपी करेंगे, सेम नाम आ जाएगा। सेम नाम को नीचे जो पट्टी है इस पर आप लेकर आएंगे और यहाँ पर डबल टैप करेंगे, इसमें आप लिख देंगे फॉलो मी। ऊपर तो हमने अपने इंस्टाग्राम का यूज़र नेम डाल दिया, फॉलो मी लिख के और ओके पर क्लिक करेंगे। और इसमें जो भी कलर आप रखना चाहते हैं अपने अकॉर्डिंग, तो मैं यहाँ पर पीला कलर ले लेता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है, राइट पर क्लिक कर देना है। अब आपको करना क्या है, यहाँ पर वापस ए पर क्लिक करना है, न्यू टेक्स्ट का न्यू टेक्स्ट को आप यहाँ पर लाएंगे और डबल टैप करेंगे। अब आपको अब मैं आपको एक सोशल मीडिया का फ़ॉन्ट देने वाला हूँ, तो मैं आपको बता देता हूँ कि कौन से लोगो में आपको कौन सा वर्ड टाइप करना पड़ेगा। अगर आपको इंस्टाग्राम का लोगो चाहिए तो आपको बड़ा वाला क्यू टाइप करना है। अगर आपको टेलीग्राम का लोगो चाहिए तो आप यहाँ पर अपने कीवर्ड में जाएंगे, ये वाला जो है इसको आप सिलेक्ट करेंगे कोष्टक को। उसके बाद इसमें आपको टेलीग्राम का लोगो मिल जाएगा। उसके बाद आगे आएंगे और यहाँ पर आप बड़े वाले एम को लेंगे तो यहाँ पर यूट्यूब का लोगो आ जाएगा। ओके पर आप क्लिक करेंगे, साइड में स्लाइड करेंगे। मैं आपको दिखा देता हूँ आपको क्या करना है। फ़ॉन्ट पर क्लिक करके माई फ़ॉन्ट पर क्लिक करना है। जो सोशल मीडिया का फ़ॉन्ट है उसको आप सिलेक्ट करेंगे। तो ये रहा सोशल मीडिया का फ़ॉन्ट, इसको सिलेक्ट करें आप ओके पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखते हैं तीनों जो लोगो है वो यहाँ पर आ चुके हैं। तो हमको क्या करना है, दोनों पीछे के जो लोगो है इनको हटा देना है, ओके पर क्लिक कर देना है। अब आप यहाँ से जूम आउट जूम करेंगे और अपने जो लोगो है इसको आप जस्ट आप यहाँ पर सेट करेंगे इस तरीके से। उसके बाद आगे आएंगे और आप क्या करेंगे, यहाँ पर फोर नंबर पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप इसको ट्रांसपेरेंट करेंगे। उसके बाद आपको शेयर पर क्लिक करना है और कस्टम पर क्लिक करना है, वेरी हाइड इसको सिलेक्ट करके सेव कर लेना है। तो इस तरीके से आपको क्या करना है, यू वापस इंस्टाग्राम के लोगों पर डबल टैप करना है, इसको डिलीट कर देना है। बड़े वाले एम को टाइप करके ओके पर क्लिक कर देना है, यूट्यूब का लोगो आ जाएगा, इसको भी आप एक्सपोर्ट कर लेंगे। यहाँ पर जो भी आपके यूट्यूब चैनल का नाम है वो डाल के और यहाँ पर फॉलो मी की जगह सब्सक्राइब लिख देंगे। उसके बाद डबल टैप करके इसको हटाएंगे, कोष्टक वाला जो चिन्ह है उसको डाल के ओके पर क्लिक करेंगे। टेलीग्राम का लोगो आ जाएगा, टेलीग्राम का जो भी नाम है वो डालेंगे, फॉलो मी की जगह ज्वाइन नाउ लिखेंगे और इसको एक्सपोर्ट कर लेंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, फोर नंबर पर क्लिक करके यहाँ पर फ्रॉम गैलरी पर आपको क्लिक करना है। जिस लोगो को अभी अपने फुल स्क्रीन को गैलरी में सेव किया वो आपको मिलेगा, उसको सिलेक्ट करके यहाँ पर आप क्या करेंगे, इसको लो को हटा देंगे और इसको इस फुल तरीके से इस तरीके से खींच कर राइट पे आपको क्लिक कर देना है। अब आपको करना क्या है, जो आपने यहाँ सारे ये ऐड किए थे इनको आप यहाँ से क्लिक करके इनको डिलीट कर देंगे, क्योंकि हमने इनको बना के गैलरी में सेव कर लिया है। तो आपको बीच में क्लिक करके इसको इंपोर्ट पर क्लिक करना है। जो लोगो आपने अपना गैलरी में सेव किया आप इनको सिलेक्ट करेंगे, तो मैंने ऑलरेडी कर रखे, तो आप इनको सिलेक्ट करके रोटेट करेंगे। उसके बाद आपको राइट पर क्लिक करना है, इसकी साइज को आप छोटा करेंगे और अपना जो नाम है उसके पास में आप सेट करेंगे इस तरीके से। ये टेलीग्राम का है, उसके बाद साइड में टैप करना है, इंपोर्ट पर क्लिक करेंगे आप इंस्टाग्राम का जो लोगो है उसको आप सिलेक्ट करके यहाँ पर ऐड करेंगे। ये यूट्यूब का है, उसके बाद इसको रोटेट करेंगे और राइट पर क्लिक करेंगे, इसको भी छोटा करके जस्ट इसकी साइज का इसके सामने सेट करेंगे तो आपका जो फुल स्क्रीन लोगो है वो यहाँ पर कंप्लीट तरीके से बन जाएगा। यहाँ पर मैं इसको एक्सपोर्ट कर लेता हूँ इस तरीके से, अल्ट्रा पर क्लिक करके एक्सपोर्ट हो जाएगा। जब हमने लोगो को सेव किया था फुल स्क्रीन वाले को, उस समय अगर आप बैकग्राउंड को भी चेंज करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं, मैंने अब आपको पहले से बता दिया। तो इस फुल स्क्रीन लोगो को स्टेटस के आगे कैसे लगाते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक वीडियो मिल जाएगी। इसका ऑल मटेरियल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आपको उस लिंक पर क्लिक करना है, मोबाइल के किसी भी एक ब्राउजर में आप ओपन हो जाएंगे, आपके सामने एक लिंक ओपन हो जाएगा आर्टिकल, उस आर्टिकल पर आपको सिंपल से क्लिक करना है। उसके बाद आपको उस आर्टिकल के नीचे स्लाइड करना है, आपको क्लिक टू डाउनलोड का बटन मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके थोड़ा सा वेट करेंगे। उसके बाद डाउनलोड फाइल का ऑप्शन आ जाएगा, उस पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने गूगल ड्राइव फोल्डर ओपन हो जाएगा, जिसमें वो सारा मटेरियल, फॉन्ट, बैकग्राउंड मिल जाएंगे, ग्राफिक्स पीएनजी जो कि मैंने इस लोगो में यूज की है।